नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारी Nursing Career Club के ऑनलाइन सेक्शन में। दोस्तों, हमारा पुराना वीडियो आपको अच्छा कैसा लगा? उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। आज हम Home Health Aide के चैप्टर नंबर 8.3 के बारे में पढ़ेंगे, जो है पहनावा और संवारना। जब एक होम हेल्थ सहायक मरीज को किस प्रकार पहन, कपड़े पहनाता है, इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा और उसको अब कैसे संवारा जाता है, कैसे उस प्रकार को मरीज को देखा जाता है, उसकी जो हेयर उनको बालों को कैसे देखा जाता है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। कार्यसूची पहला है, तैयार होने में मरीज की मदद करें। मरीज को तैयार होने में मदद करना है, जो स्लाइड नंबर छह पर हम लोग पढ़ेंगे। दूसरा है मुंह की देखभाल, स्लाइड नंबर सात पर हम लोग पढ़ेंगे। तीसरा है मौखिक स्वच्छता का रखरखाव, जो स्लाइड नंबर नौ पर हम लोग पढ़ेंगे। चौथा है मौखिक स्वच्छता बनाए रखने में Home Health Aide की क्या भूमिका होती है, स्लाइड नंबर दस से ग्यारह पर हम लोग पढ़ेंगे। पांचवा है बेहोश मरीज की मौखिक देखभाल कैसे करनी है, स्लाइड नंबर बारह पर हम लोग पढ़ेंगे। छठा है उपेक्षित मुंह का प्रभाव, जो स्लाइड नंबर तेरह पर हम लोग पढ़ेंगे। सातवां है मौखिक स्वच्छता का महत्व, जो स्लाइड नंबर चौदह पर हम लोग पढ़ेंगे। आठवां है मौखिक देखभाल देने के लिए आवश्यकता क्या है, जो स्लाइड नंबर पंद्रह पर हम लोग पढ़ेंगे। नौवां है बालों की देखभाल, कैसे बालों की देखभाल करनी है, स्लाइड नंबर सोलह पर हम लोग पढ़ेंगे। दसवां है बालों की देखभाल का महत्व क्या है होता है, स्लाइड नंबर सत्रह पर हम लोग पढ़ेंगे। ग्यारहवां है बालों की देखभाल में Home Health Aide की क्या भूमिका होती है, जो स्लाइड नंबर अठारह पर हम लोग जानेंगे। बारहवां है बालों की देखभाल में मरीज की सहायता करने के लिए क्या चरण होते हैं, जो स्लाइड नंबर उन्नीस से बीस पे हम लोग पहचानेंगे। तेरहवां है शेविंग कैसे की जाती है, स्लाइड नंबर इक्कीस पर हम लोग पढ़ेंगे। चौदह है नाखूनों की देखभाल किस प्रकार की जाती है, जो स्लाइड नंबर बाईस से तेईस पर हम लोग पढ़ेंगे। तैयार होने में मरीज की मदद करें, कैसे मदद करनी है। एक होम हेल्थ सहायक को जब अस्पताल में आता है, मरीज को जब सुबह कपड़े पहनाए जाते हैं, उसको संवारा जाता है, उसके किस प्रकार बालों की देखभाल की जाती है, उसके नाखूनों को किस प्रकार काटा जाता है, किस प्रकार उनकी देखभाल की जाती है जिससे उनके इन्फेक्शन नहीं फैले, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। मरीज को स्वच्छता प्रदान करना शायद सभी नर्सिंग देखभाल की गतिविधियों में सबसे बुनियादी है, लेकिन यह निसंदेह सबसे महत्वपूर्ण चीजों में से एक है। मरीज की सबसे स्वच्छता किस चीज पे जाती है? उसकी गतिविधि पर। गतिविधि में क्या आता है? जैसे बालों को संवारना, नाखूनों को देखना, ऐसी चीजों में एक होम हेल्थ सहायक की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह न केवल मरीज की शारीरिक जरूरतों के लिए एक प्रावधान है, यह मरीजों की भावनात्मक भलाई के लिए लिए भी भावनाओं में योगदान देता है।
मरीज की शारीरिक स्वस्थता में ही जरूरी नहीं होता है इसमें। इसी इससे एक पर्सनैलिटी मरीज की अच्छी दिखती है, जिससे जिसमें भावनात्मक उसकी योगदान मिलता है। अब पहला है अपना मुंह की देखभाल। किस प्रकार एक होम हेल्थ सहायक मुंह की देखभाल करता है, उसको कैसे मुंह की देखभाल करनी है, इसके बारे में हम लोग आज जानेंगे। अपने मुंह को साफ रखने के लिए हमें हर दिन अच्छा तरह से मौखिक स्वच्छता पर अमल करना चाहिए। हमारा मुंह एक महत्वपूर्ण अंग है क्योंकि यह भोजन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एक होम हेल्थ सहायक मरीज का मुंह को रोज साफ रखना है, जिससे उसे बैक्टीरिया उसके अंदर नहीं जाए और उसकी भोजन पाचन में जो भूमिका होती है उसको सहारा मिले और वह अच्छा लगे। चूंकि मुंह बाहरी वातावरण से सीधे संपर्क में होता है, बहुत से बैक्टीरिया इस मुंह में पाए जाते हैं। इसमें कुछ बैक्टीरिया होते हैं जिन्हें मुंह को साफ करने से अच्छे लगते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। अस्पताल में रहने के दौरान मरीज मौखिक स्वच्छता की देखभाल करने में असमर्थ हो सकता है, तो आपको Home Health Aide के रूप में मरीज की मौखिक स्वच्छता बनाए रखने में मदद करनी चाहिए। जब अस्पताल में मरीज रहता है तो उसकी स्वच्छता बनाए रखने के लिए एक होम हेल्थ एक होम हेल्थ सहायक को मुंह की अच्छी तरह से उसको देखभाल करनी होती है। अभ्यास प्रश्न, मुंह की देखभाल क्यों करनी चाहिए? मुंह में बैक्टीरिया ना पनपे इसलिए करनी चाहिए, क्योंकि मुंह द्वारा भोजन करते हैं इसलिए करनी चाहिए, मुंह में बैक्टीरिया को पनपने दे इसलिए होना चाहिए, या चौथा है उपरोक्त सभी जो सही है। हमारा उत्तर है मुंह में बैक्टीरिया ना पनपे। कारण, इसमें हमारे मुंह में दुर्गंध नहीं आएगी, इससे हमें कीटाणु नहीं होगा, इससे बीमारी की में थोड़ा आराम मिलेगा। इन चीजों के लिए हमें मुंह की सफाई करनी चाहिए, जिसे ओरल केयर कहा जाता है। अब मौखिक स्वच्छता का रखरखाव किस प्रकार आप मुंह की सफाई का रखरखाव करोगे, एक होम हेल्थ सहायक किस प्रकार मुंह को साफ रखेगा, क्या क्या चीजें उसमें चाहिए, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। दांतों की सफाई और मुंह की सफाई करना हमारी दिनचर्या का एक हिस्सा है। आप लोग भी जब घर पे रहते हो तो आप भी मुंह की सफाई करते हो, इसलिए जब हॉस्पिटल में मरीज रहता है उसकी मुंह की सफाई करना दिन पर रोज का काम होता है, जिससे उसके बैक्टीरिया नहीं जमे, उससे कोई इन्फेक्शन नहीं हो। यह सबसे आम गतिविधि है जो दैनिक आदत के रूप में मौखिक स्वच्छता बनाए रखने के लिए की जाती है।
ये रोज करना होता है, जो कि उसकी मौखिक स्वच्छता बनाए रखें। मौखिक स्वच्छता बनाए रखना हालत और भोजन का प्रकार जो मरीज खाता है। मौखिक स्वच्छता में जब व्यक्ति भोजन खाता है तो उसमें मुंह में लार्वा रह जाता है या कुछ कीटाणु रह जाते हैं, उसको नष्ट करने के लिए मुंह की सफाई करना जरूरी होता है। उस पर निर्भर करता है, अगर मरीज सामान्य ठोस आहार खा रहा हो तो मरीज को हर दिन उसके दांत साफ करने के लिए प्रोत्साहित करें। मरीज अगर प्रतिदिन कुछ खा रहा हो तो उसके दांतों को सफाई करने के लिए एक होम हेल्थ सहायक की सहायता से सफाई करनी है। सुनिश्चित करें कि आवश्यक सामग्री, उसको आवश्यक सामग्री जो चाहिए एक होम हेल्थ सहायक को, वो क्या चाहिए? टूथब्रश होना चाहिए, टूथपेस्ट होना चाहिए और अन्य ऐसी सामग्री मरीज को उपयोग करने के लिए तैयार रखें। क्या क्या चीज़ें? टूथब्रश, टूथपेस्ट चाहिए जिससे वो मुंह के जो दांत हैं उनके साफ कर सके। इसके अलावा अगर ये चीज़ें खराब हो गई हो तो इन्हें बदलना याद रख याद रखें। अगर वो खराब हो जाती है, ब्रश खराब हो जाती है, नई ब्रश का उपयोग करके मरीज की दांतों की सफाई करनी चाहिए जिससे बैक्टीरिया खत्म हो सके। अब मौखिक स्वच्छता बनाए रखने में होम हेल्थ एड की क्या भूमिका होती है, इसके बारे में हम जानेंगे। मौखिक स्वच्छता बनाए रखने के लिए हमें टूथब्रश, टूथपेस्ट, माउथ वॉश या दंत सोता का उपयोग करते हैं। अब मौखिक स्वच्छता बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ें, टूथब्रश चाहिए, टूथपेस्ट चाहिए, माउथ वॉश चाहिए, ऐसी चीज़ों की होती है। इसके अलावा होम हेल्थ एड को निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब वो होम केयर पे मरीज का मुंह की सफाई कर रहे हैं तो उनको किन किन चीज़ों, किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है, इसके बारे में हम जानेंगे। जब रोगियों की ब्रश करने में मदद कर रहे हो तो कोमल, नरम और शांत आवाज में बोलें। जब आप मरीज को ओरल केयर दे रहे हो या उसको ब्रश करा रहे हो तो उस समय आपको शांत रहना है, बिल्कुल कोमल भाव से उसके ब्रश दांतों को साफ करना है। जीभ पर ब्रश करने से बचें क्योंकि यह बुजुर्ग रोगियों में जलन पैदा कर सकते हैं। जो बुजुर्ग लोग होते हैं उन पर जीभ को ब्रश करने से बचना है जिससे उसके कोई इन्फेक्शन नहीं हो, उसकी जीभ नहीं कटे और उसमें कोई जलन नहीं हो। इसके बजाय जीभ साफ करने के लिए जीभ कुरेचनी का उपयोग करें। जीभ साफ करने के लिए एक जीभ कुरेचनी आती है, उस उपकरण का उपयोग करना है जो यू आकार की आती है। टूथब्रश और हैंडल को टेप से लपेटें क्योंकि यह टूथब्रश को पकड़ने में आसान बनाती है। टूथब्रश को हैंडल टेप से लपेटना है और उसको पकड़ना है ताकि वो आपको आसानी से टूथब्रश से दांत साफ कर सको। मरीज को नरम परिपत्र गति का उपयोग कर, कर खाने वाली सतह को ब्रश करना सिखाएं। अगर खुद मरीज ब्रश करना जानता हो तो या वो ब्रश कर सकता हो तो मरीज को नरम परिपत्र जहां पर है उसे साफ करने के लिए कहें। रोगियों और देखभाल प्रदान करने वालों को हर दिन महीने में टूथब्रश बदलने के निर्देश दें।
रोगी या जो मरीज है देखभाल कर रहा है एक होम हेल्थ उसको हर एक दो दिन महीने में उसकी टूथब्रश को ब्रश होती है उसको चेंज करने के लिए कहें। यदि मरीज कृत्रिम दांतों का उपयोग कर रहा हो तो उन्हें हटा दें, उन्हें धीरे से चलते पानी के नीचे धोएं या एक नरम ब्रश के साथ साफ करें। अगर मरीज के नकली दांत लगा हो हुआ हो तो उन्हें धोने के लिए बाहर निकालें और उन्हें ब्रश से या नरम पानी से धोना चाहिए। विभिन्न असामान्य जो मौखिक गुहा में पाई जा सकती है उनमें त्वचा की लालिमा, मसूड़ से खून बहना या बदबूदार सांस शामिल है। इन असामान्यताओं के बारे में तुरंत नर्स या डॉक्टर को बताएं। यदि मरीज में किसी प्रकार की अबनॉर्मलिटी दिखती है, जैसे त्वचा की लालिमा हो जाना या मसूड़ से खून आना या उसके मुंह से बदबू आना, तो आपको किसको संपर्क करना है? डॉक्टर या नर्स को बताना है। अब बेहोशी मरीज की कैसे देखभाल की जाती है मुंह की, इसके बारे में हम जानेंगे। मौखिक स्वच्छता मुंह, दांत, मसूड़ों, होठों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं। यह मसूड़ों की मालिश और अप्रिय गंध और स्वाद में उत्पन्न होने वाली परेशानी से भी राहत दिलाते हैं। जो मुंह से बदबू आती है और मसूड़े में जो इन्फेक्शन होता है उससे बचने के लिए मुंह की केयर की करनी चाहिए। निर्भरता के उनके स्तर के कारण कुछ रोगियों को विशेष मौखिक स्वच्छता तरीकों की आवश्यकता होती है। इनका खास तौर पर ध्यान रखना चाहिए Home Health Aide को, मरीज को और ओरल केयर करने में। उपेक्षित मुंह का प्रभाव, अब क्या क्या इन्फेक्शन हो सकता है अगर आप एक मुंह में का केयर नहीं कर रहे हो मरीज की, तो उससे क्या क्या इन्फेक्शन दिखेगा, क्या क्या संक्रमण उसमें दिखेगा, इसके बारे में जानेंगे। मुंह बैक्टीरिया विकास के लिए सभी आवश्यकताओं जैसे गर्मी, नमी या अवशिष्ट खाद्य पदार्थों से भोजन की आपूर्ति प्रदान करता है। मुंह में जो बैक्टीरिया होते हैं उनके विकास किससे हो जाता है? गर्मी से या नमी से। इन पदार्थों की वजह से भोजन में जो पदार्थ मिले होते हैं उनकी वजह से बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं। ये कुछ स्थानीय संक्रमण बनाते हैं बनाते हैं जो इस प्रकार है। क्या क्या संक्रमण बन सकता है मुंह में? जिजिवाइटिस, जिजिवाइटिस होते हैं मसूड़े की सूजन, जो आपके दांत के नीचे होते हैं मसूड़े, उनमें जिजिवाइटिस संक्रमण फैल सकता है। गेलोसाइटिस, ये जीभ की सूजन है। जब आप ओरल केयर कर रहे हो तो जब जीभ पे आप ब्रश करते हो तो उसमें कौन सा इन्फेक्शन हो जाता है? ग्लोसाइटोसिस इन्फेक्शन हो जाता है। रूट फोड़ा, दांतों की जो जड़ होती है, मवाद बनना, जो दांतों की जड़ होती है उसमें मवाद बनना स्टार्ट हो जाता है। स्टोमेटाइटिस, मुंह की मलगम झिल्ली की सूजन होना। जो स्टोमेटाइटिस मुंह की जो झिल्ली होती है, जो सलाइवी झिल्ली या मस्कुलर झिल्ली होती है, उसमें सूजन हो जाना, उसको क्या कहा जाता है? स्टोमेटाइटिस कहा जाता है। दंत से दांतों का खराब हो जाना, मसूड़ से खून बहना, ये सब मुंह को उपेक्षित करने वाले कारक होते हैं। अब मौखिक स्वच्छता का महत्व क्या क्या महत्व होता है? जब आप ओरली केयर कर रहे हो उससे क्या महत्व मिलता है आपको? एक होम एसआई को अच्छा कब दिखेगा, मरीज को कैसा लगेगा, इसके बारे में हम जानेंगे। मुंह को साफ और नरम रखने के लिए ओरल केयर करनी चाहिए। दांतों और मसूड़ों को अच्छी हालत में रखने के लिए भी ओरल केयर करनी चाहिए। खराब गंध से मौखिक मुआ गुहा को मुक्त रखने के लिए भी ओरल केयर का होना बहुत जरूरी है। भूख को उत्तेजित करने के लिए ओरल केयर का होना बहुत जरूरी है। संक्रमण और दांत सही रोकने के लिए ओरल केयर का होना बहुत जरूरी होता है। अब मौखिक देखभाल के लिए आवश्यक क्या क्या चीजें हैं? मौखिक देखभाल करने के लिए निम्नलिखित सामग्रियों के युक्त ट्रे की आवश्यकता होती है। अब आप जब ओरल केयर कर रहे हो मरीज की, एक होम हेल्थ सहायक, तो उनमें क्या क्या चीजें उसको चाहिए जिससे वो ओरल केयर करेगा। एक छोटी कटोरी में कपड़े के टुकड़े लेना है उसको, दमनी चिमटियां जो आरटी फोर्सेप होती है, पट्टी जो बैंडेज होती है, जीभ कष्ट कारक और मुंह में रखने के लिए कपड़े के साथ कंडक्टर। जीभ कष्ट कारक जो जीभ को नुकसान नहीं दे, जो मैंने बताया अभी यू आकार का, उसका उपयोग करते हुए मरीज को ओरल केयर करनी है। अब इसमें सॉल्यूशन होता है एक अनुपात आठ हाइड्रोजन पेरोक्साइड लेनी है ताकि बैक्टीरिया को नष्ट किया जाए। कोडी लोशन जो एक बटा छह हजार लिस्टिजन बीटाडीन का उपयोग करना है, क्लोरहेक्सिडिन का उपयोग करना है और ग्लूकोनेट, बोरकोलिसरीन, वैसलीन और जैतून के तेल के साथ कंडक्टर का उपयोग करना है। ये जो आपको सब दिख रहे हैं, ये एक ओरल केयर के लिए की जाने वाली इन्फेक्शन होने के बाद में की जाने वाली दवाइयों का काम में आती है। पानी के साथ खिलौने वाला कप जो होता है, खिलाते हैं खाना, वो पानी का कप भी होने चाहिए ताकि उसे मुंह को ओरल केयर को साफ किया जा सके। गुद्दा ट्रे जो किडनी ट्रे और पेपर बैग आपको लेना है। तौलिए के साथ छोटी बरसाती आपको लेना है जिससे आप मरीज के मुंह के पास में रख सकें।
अब दूसरा है बालों की देखभाल। किस प्रकार बालों की देखभाल करनी है आपको? बालों की देखभाल करना व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखने के पहलुओं में से एक है। पर्सनैलिटी आदमी कहाँ से दिखती? बालों से। अत्यधिक बालों को छटने की ज़रूरत होती है। कुछ बाल होते हैं उनको काटते हैं, उन्हें सही से बनाए रखने भी होता है और उन्हें संवारना होता है और मरीज़ के जो बाल गिर गए हैं उन्हें साफ़ भी करना होता है। मरीज़ को कंघी की जा रही है तो जो बाल नीचे गिरते हैं उन्हें साफ़ करना भी ज़रूरी होता है एक होम हेल्थ सहायक को। मरीज़ के बालों को देखभाल करने के लिए विभिन्न तरीकों को अपनाने की आवश्यकता होती है। जो मरीज़ के बालों को देखभाल करने के लिए एक होम हेल्थ सहायक को कौन कौन से तरीके अपनाने चाहिए, इसके बारे में हम जानेंगे। बालों की देखभाल सिर और चेहरे शरीर के मुख्य रूप से बालों वाले क्षेत्र में से होते हैं। जो सिर है वो चेहरा है वो किससे जुड़े होते हैं? बालों से। और बालों से कौन जुड़ा होता है? सिर पर त्वचा की सबसे बाहरी परत को खोपड़ी कहा जाता है। जो खोपड़ी होती है स्किन उससे जुड़ी होती है। बालों की कोशिकाएँ खोपड़ी में जुड़ी होती है। बालों की कोशिका किसमें जुड़ी होती है? डर्मिस लेयर में जड़ी, डर्मिस एपिडर्मिस लेयर में जुड़ी होती है। और बालों की हर लट व्यक्ति के जीवन काल के दौरान बढ़ती रहती है। ये जीवन काल में बढ़ती रहती है। खोपड़ी और बालों पर विभिन्न प्रकार की बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। कुछ बैक्टीरिया होते हैं जिनको डिस्ट्रॉय करते हैं बालों को। यदि बालों को साफ़ नहीं रखा जाता है तो यह बेजान चिकने हो जाते हैं। अगर बालों को साफ़ नहीं किया जाता है तो ये बिल्कुल बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं और बेचान हो जाते हैं और चिकने जैसे लगते हैं, स्मूथ जिसे बोलते हैं वो हो जाते हैं और ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं और उनमें से खराब गंध भी आ सकती है, इनसे खराब गंध भी आती है। यह स्थितियाँ बालों को कीटाणुओं के विकास और संक्रमण को बढ़ाने में सहायता होती है। ये किसको बढ़ाती है? बैक्टीरिया और संक्रमण को बढ़ा देते हैं बाल, अगर आपने साफ़ नहीं किया हो तो। आप ये सुनिश्चित करना चाहिए कि बाल साफ़ रखे जाएँ। एक होम हेल्थ सहायक को क्या करना है? मरीज़ के बालों को साफ़ रखना है और उसे कंघी करना है समय समय पर, और समय समय पर अतिरिक्त बालों को हटाया जाना चाहिए जिससे मरीज़ को किसी भी परेशानी से दूर रखा जाए। इससे मरीज़ को कोई परेशानी नहीं हो। बाल छोटे रखना है मरीज़ के, बड़े बाल नहीं रखना है। खाना खाते समय बड़े बाल कहीं उसके खाने में गिर जाए और वो इन्फेक्टेड हो जाए मरीज़, इसलिए उसको बचाना है। मरीज़ के बालों की स्वच्छता बनाए रखनी है आपको। अब क्या बालों की देखभाल में होम हेल्थ की क्या भूमिका होती है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। रोगी जो स्वयं शावर ले सकता है उन्हें अपने बालों को नियमित रूप से धोने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। रोगी स्वयं जो शावर में जाकर नहा सकता है या उन बालों को धो सकता है, उसको नियमित धोने के लिए प्रोत्साहित करना है। शैम्पू एक विशेष एजेंट है जिसे बालों को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। शैम्पू का प्रयोग करके एक होम हेल्थ सहायक मरीज़ के बालों को साफ़ कर सकता है।
आपको मरीज को अपने बालों को नियमित रूप से शैम्पू करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। मरीज को बालों को साफ करने के लिए एक शैम्पू का प्रयोग करना चाहिए। यदि मरीज बिस्तर पर ही रहता है तो आप उनके बालों शैम्पू करना चाहिए, उन्हें साफ रखना चाहिए। अगर मरीज उठ नहीं सकता है तो आप एक होम हेल्थ सहायक जो होता है वो मरीज के बालों को अच्छी तरह से साफ करना चाहिए शैम्पू से। समय समय पर बाल सही से कंघी करना, उन्हें साफ रखने के लिए मरीज की सहायता करनी चाहिए। समय समय बालों से कंघी करना चाहिए और उनको साफ रखना चाहिए। शरीर के अन्य क्षेत्रों जैसे बगल या छाती में अतिरिक्त बालों को चिकित्सक के निर्देश के अनुसार हटा देना चाहिए। जो मरीज के बगल में, छाती में और जो खाक में बाल होते हैं उन्हें हटा देना चाहिए ताकि उससे इन्फेक्शन नहीं फैले, उससे बदबू नहीं आए, पसीना नहीं आए। बाल और सेव नाई द्वारा की जाती है। बाल और शेविंग की जाती है वो नाई द्वारा किया जाता है। जब भी आवश्यक हो नाई अस्पताल में बाल काटने की सेवाएं प्रदान कर सकता है। और इससे आप एक होम हेल्थ सहायक मरीज के बाल कटवाने हैं तो नाई को बुला के उसे बाल कटवा सकता है। अब बालों की देखभाल में मरीज की सहायता करने के लिए कौन कौन से चरण होते हैं, क्या क्या चरण होते हैं इसके बारे में जाने। पहला चरण है तकिया को सूखा रखने के लिए तौलिया किसी भी सुरक्षा कवर के साथ ढकें। जब आप मरीज के बालों को धो चुके हो उसके बाद में उसको तकिया को गीला नहीं हो इसलिए उसके बालों को एक तौलिए के रूप में बांध दिया जाता है सिर पे। गाउन को खोल लें और बिस्तर के कपड़ों को ढीला करें। गाउन को खोलना है और जो बिस्तर पे कपड़े लगे हों उनको ढीला करना है। चरण तीसरे, व्यक्ति की गर्दन या बाहों के नीचे तौलिया रखें। उसके गर्दन या बाहों के नीचे आपको एक साफ तौलिया रखना है। चरण चार, व्यक्ति के सिर के नीचे बिस्तर शैम्पू पैन रखें। व्यक्ति का जो सिर है उसके पास में एक शैम्पू का रखें ताकि बाल धोने के लिए काम में ले सकें। व्यक्ति की आंखों पर एक कपड़ा रखें जिससे शैम्पू जाने से उनमें जलन ना हो। अब मरीज के बाल धो रहे हो, शैम्पू नहीं जाए इसलिए उसके आंखों पर एक पट्टी बांध देनी है। चरण छह, सबसे पहले मरीज के बाल गीले करें और फिर शैम्पू लगाएं। मरीज के बालों को क्या करना है, सबसे पहले गीला करना है ताकि वो खराब नहीं हो। चरण सात, जब तक बाल साफ और चमकदार नहीं हो जाते मरीज के बालों को धोएं। मरीज के बाल जब तक साफ नहीं हो तब तक उनको धोना है। महिला मरीज के बालों को धोने में अधिक समय लगता है। महिलाओं में जो लंबे लंबे बाल होते हैं उनमें धोने में समय बहुत ज़्यादा लगता है, इसलिए धीरे धीरे एक होम हेल्थ सहायक को धोना चाहिए। बालों को सप्ताह में दो से तीन बार धोना चाहिए। बालों को सप्ताह में दो या तीन बार धोना चाहिए क्योंकि ये जल्दी से ही गंदे या चिकने हो जाते हैं, इसलिए सप्ताह में दो या तीन बार धोना चाहिए। हालांकि मरीज के बाल धोने से पहले डॉक्टर से जांच लें कि शैम्पू का उपयोग करना है ठीक रहेगा या नहीं।
डॉक्टर से पूछ के या नर्स से पूछ के बालों को धोना चाहिए ताकि मरीज के लिए सही रहेगा या नहीं। चरण आठ, साफ सूखे तौलिया का उपयोग करें, धीरे से मरीज के बालों को सुखाएं। साफ तौलिया लेना और मरीज के बालों को पहुंचना है। चरण नौ, अब कंघी या ब्रश से मरीज के बालों को बनाने में मदद करें और उससे कंघी लेके मरीज के बालों को सूखने के बाद कंघी कर देना है। प्रक्रिया के बाद तुरंत सफाई के लिए मरीज को तौलिया और चादर प्रदान करें। सफाई के बाद उसको क्या करना है, मरीज को तौलिया देना हो या चादर उसको प्रदान करनी है। अब शेविंग, शेविंग किस प्रकार की जाती है, नाई द्वारा या आपके द्वारा, हम लोग इसके बारे में जानेंगे। इसके चरण हैं। पहला चरण है, सबसे पहले शेविंग बनाने के लिए याद दिलाने की जरूरत हो सकती है। मरीज को याद दिलाने की जरूरत है क्योंकि मरीज के बड़े बाल अच्छे नहीं लगते शेविंग से। यदि मरीज पहले से ही बिजली के रेजर का उपयोग करता है तो अपेक्षाकृत लंबे समय के लिए शेविंग रखा जा सकता है क्योंकि इसमें कम निर्गुणता की आवश्यकता होती है, यह सुरक्षित है। आप जब मरीज की शेविंग कर रहे हो, जो इलेक्ट्रिक रेजर होता है उसका उपयोग करके आप शेविंग कर सकते हो। चरण दो, यदि मरीज खुद रेजर से काटना शुरू करता है तो इसका मतलब है कि हजामत बनाने की जरूरत हो गई है। मरीज खुद शेविंग करना चाहता है तो उसे शेविंग करने में सहायता करनी चाहिए। चरण तीन, आदमी के शव सेव के क्षेत्र को गीला करने के लिए कपड़े का प्रयोग करें और शेविंग क्रीम लगाएं। मरीज के बगल में कपड़ा लगाना है गर्दन के नीचे और उसके शेविंग के लिए शेविंग क्रीम लगानी है। चरण फोर, उसे दिशा में हजामत करें या बाल छोटे स्ट्रोक का उपयोग कर बढ़ते हैं। संवेदनशील क्षेत्रों में कोमलता से सेव करें और बीर मुलायम हाथों से अपने शेविंग स्टार्ट करनी है। चरण पाँच, ताजे गीले कपड़े से धोएं, उसे गीले कपड़े से साफ करना है, फिर उसकी त्वचा को सुखाना है। बाद में सेव लोशन लगाना है, वैकल्पिक है, सेवी लोशन लगाना है ताकि उसमें कोई जो इन्फेक्शन हो रहा हो या कट गया हो वहां पे वो डिस्ट्रॉय हो जाए ब्लड का। चरण छः, बिजली के रेजर के साथ पूर्व सेव लोशन लगाना चाहेंगे तो विशेष रूप से बिजली के रेजर के लिए ही बने होते हैं। बिजली के अगर आप रेजर ले रहे हो, शेविंग कर रहे हो तो उसमें लोशन लगाना जरूरी होता है, गति का प्रयोग करना है। नाखून नाखूनों की देखभाल किस प्रकार की जाती है, नाखूनों से कौन सा इन्फेक्शन हो सकता है, इसके बारे में हम जानेंगे। एक होम हेल्थ की क्या भूमिका होती है नाखून साफ करने में। नाखूनों को छोटे और साफ रखना चाहिए क्योंकि वे गंदगी और कीटाणु से को इकट्ठा कर लेते हैं।
गंदी उंगली और नाखून संक्रमण को फैलाता है। नाखून में सबसे छोटे छोटे कीटाणु हो जाते हैं, जिससे उसमें गंदगी हो जाती है और उसमें संक्रमण सबसे ज़्यादा होता है। इनके कुछ चरण होते हैं। पहला है क्या क्या करना चाहिए एक होम एस को नाखून को साफ करने के लिए। पहला, हाथों को धो लें। होम एस को अपने हाथों को धोना चाहिए और जो चीज़ों को आसान पहुंचे के भीतर रखने की व्यवस्था करें और उन चीज़ों को पास में रखें जिनको से आपको ज़रूरत है। दूसरा है, मरीज को कुर्सी पर बिठाएं। मरीज को कुर्सी पर बिठाना है। यदि संभव हो तो मरीज के पैरों के नीचे डिस्पोजल चटाई बिछाएं और मरीज को गोपनीयता प्रदान करें। मरीज के नीचे चटाई बिछा दी ताकि उसके नाखून इधर उधर नहीं गिरे। तीसरा है, चिलमिची को गर्म पानी से भरें। आपकी जो किडनी ट्रे उसको गर्म पानी से भर के रखना है। चिलमिची को डिस्पोजल चटाई पर रखें और उसको चटाई पर रखना है और मरीज को चिलमिची के पैरों को रखने में मदद करें और मरीज को कहें कि आप इस पर पैर रख लो या आप अपने हाथों से एक होम साइकिल रख सकता है। चरण फोर, चार से पाँच से दस मिनट के लिए पैर भिगोएं। उसके पाँच से दस मिनट के लिए पैरों को भिगोना है। यदि आवश्यक हो तो दोबारा पानी को गर्म करें और उसे पानी को गर्म करना है। चरण पाँच, नाखूनों को नेल नेल कटर से काटना है। यहाँ तक कि बिस्तर का उपयोग करें और सीधे काटें और बिस्तर का उपयोग करते हुए इसे सीधे काटना है। चरण छः, फाइलेजर का इस्तेमाल करें। बिना किसी नुकीले कोनों को नाखून को गोल और चिकना करें। जो रेजर होता है उसे नाखूनों को गीला गोल करके और चिकना कर देना है, उसको रगड़ना है थोड़ा सा। चरण सात, हाथों की उंगलियों के नाखूनों की तरह पाँव के नाखून को ट्रैप और साफ करना है। चरण आठ, दस्ताने निकालें, उन्हें ठीक से फेंक दें। अब आपको दस्ताने निकालने, उनको फेंकना है और अपने हाथों को धो लेना है। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, कृपया हमें कमेंट्स करके बताएं और हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।